अद्विक को ब्लड कैंसर है। उसके माँ बाप उसके इलाज कराने में असमर्थ हैं। इन्हें आपकी एक छोटी सी मदद की ज़रूरत है। डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पर जाएं और अद्विक की उम्मीद बने।
एक बार इन तस्वीरों को देखिए, एक बार गाड़ियों के इस काफिले को देखिए। देखिए कैसे शोर मचाते हुए ये लोग कानून की धज्जियां उड़ा रहे हैं, कैसे आपदा के इस घड़ी में ये कोरोना नियमों को ठेंगा दिखा रहे हैं। ये तस्वीरें हैं Etawah की, जहां सपा नेता धर्मेंद्र यादव को जेल से लेने उनके समर्थक आए थे। एक दो नहीं बल्कि पूरे 24 लग्जरी गाड़ियों का काफिला नेताजी को लेने पहुंचा था। कोई हुआ हुआ कर रहा था तो कोई जय समाजवाद के नारे लगा रहा था। लेकिन इस बीच कुछ ऐसा हुआ कि सब कुछ बदल गया। दरअसल धर्मेंद्र यादव का ये वीडियो किसी ने सोशल मीडिया पर पोस्ट कर दिया। वीडियो पोस्ट होते ही वायरल हो गया और धर्मेंद्र यादव के खिलाफ लोग सोशल मीडिया पर लिखने लगे। कोई इनके समर्थन में लिख रहा था तो कोई विरोध में। लेकिन जैसे ही ये वीडियो यूपी पुलिस के हाथ लगी वैसे ही हंगामा मच गया। पुलिस ने तुरंत धर्मेंद्र यादव और करीब 200 समर्थकों के खिलाफ सिविल लाइंस थाने में संबंधित धाराओं में मामला दर्ज कर लिया। पुलिस ने अपडेट मिलते ही अब तक 34 समर्थकों को गिरफ्तार किया है और साथ 24 गाड़ियां भी जब्त की हैं। इस केस का मुख्य अभियुक्त धर्मेंद्र यादव अभी भी फरार है।
देखिए, दिनांक 5/6 को एक शाम को वीडियो वायरल हुआ जिसमें कि धर्मेंद्र यादव नाम का, जो कि 4 जून को छूटा था शाम को, 5 तारीख को ये जुलूस जो है जुलूस के रूप में ये हाईवे पे दिखा। इसका वीडियो वायरल हुआ। इस संबंध में वीडियो का संज्ञान लेते हुए तत्काल इस पे सिविल लाइंस थाने में अभियोग पंजीकृत किया गया। उस अभियोग के पंजीकृत करने के बाद 8 टीमें गठित की गईं और 8 टीमों के द्वारा अन्य जनपदों का भी सहयोग लेते हुए सभी स्थानों पे औरैया, जालौन, आगरा सभी जगह टीमें रवाना की गईं। इस संबंध में लगातार दबिशें दी गईं, जिसमें 24 गाड़ियां अब तक पकड़ी गई हैं और 34 लोग हिरासत में लिए गए हैं। इसमें छानबीन की जा रही है और जो भी इसमें शामिल रहे हैं सभी पे महामारी एक्ट के साथ ही 188 और 7 CLA act के तहत कार्रवाई की जा रही है। इनमें जितने लोग शामिल पाए गए हैं उनको जेल भेजा जा रहा है। साथ ही औरैया जनपद से जितनी गाड़ियां उधर से आई थी, Etawah जनपद की थी, जालौन की भी थी, इन सब पे लगातार हमारी टीम कार्य कर रही है। जितनी गाड़ियां आती जाएंगी, जितने लोग मिलते जाएंगे, उन पे हम कार्रवाई करते रहेंगे।
अभी जो मुख्य धर्मेंद्र यादव है वो नहीं मिला है, लेकिन उसके साथ जो गाड़ी थी ऑडी गाड़ी, वो गाड़ी और उसके साथ ही अन्य लोग जितने थे साथ में वो मिले हुए हैं। अभी हम लोग लगातार दबिश दे रहे हैं, शीघ्र ही उसकी भी गिरफ्तारी कर लेंगे।
Etawah से अमित तिवारी की रिपोर्ट, UP Tak।